नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप, मेरा नाम Udipt Aryan है। दिग्विजय सिंह पर हम चर्चा करेंगे इस वीडियो पर। बिहार की राजधानी पटना में उनका आगमन हुआ था और सदाकत आश्रम में उन्होंने प्रेस वार्ता किया, जिसमें दो अहम मुद्दों पर उन्होंने अपना पक्ष रखा है। नरेंद्र मोदी को नलायक बेटा बताया है। जी हां, देश के प्रधानमंत्री को उन्होंने नलायक बेटा बताया है बढ़ती हुई महंगाई को लेकर, और उनका कहना है कि अपने पूर्वजों की संपत्ति को वो बेच रहे हैं। दस साल मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं दिग्विजय सिंह। मौजूदा समय में Congress से राज्यसभा सांसद हैं, Congress के महासचिव भी हैं। ग्वालियर स्टेट के राघोगढ़ जो परिवार है, सामंती परिवार, उसमें उनका जन्म हुआ था। मतलब एरिस्टोक्रेट फैमिली से आते हैं और राजनीतिक, राजनीति में उनका अच्छा वर्चस्व माना जाता है। दो बातों पर हम विश्लेषण करेंगे। पहला, बढ़ती महंगाई पर उन्होंने टिप्पणी किया है, और दूसरा, जातीय जनगणना पर उनका कहना है कि Congress चाहती है कि जातीय जनगणना हो जाए। 2011 में ही Congress इस बात पर राजी हो गई थी। तो सवाल उठता है कि आखिरकार सुषमा स्वराज, जो कि लीडर ऑफ अपोजिशन थी, उन्होंने क्यों जातीय जनगणना के पक्ष में लोकसभा में अपना बयान दिया था, और उनके विपक्ष में पी चिदम्बरम, जो कि यूनियन मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा था कि जातीय जनगणना करवाना संभव ही नहीं है। यानी 2011 में जो Congress थी वो इसके विरोध में थी और भाजपा इसके पक्ष में थी। आज 2021 में भाजपा इसके विरोध में है और Congress इसके पक्ष में है। तो इससे एक बात बिल्कुल साफ हो जाता है कि जातीय जनगणना जो है वो सामाजिक से ज्यादा राजनीतिक मुद्दा बन चुका है। इन्हीं दो पहलुओं पर हम Aadesh Puri की राय लेंगे। क्या कहना है आदेश जी? शुरुआत करते हैं हम महंगाई पर। देखिए, आज फिर से एलपीजी का दाम जो है पच्चीस रुपया बढ़ा दिया गया। पिछले बारह महीने की बात करें तो हर महीने औसतन चौबीस रुपया दाम बढ़ाया गया है। पेट्रोल डीजल का देखें तो पिछले एक साल में लगभग पच्चीस रुपया, यानी हर महीने दो रुपया उसका दाम एवरेज औसत बढ़ाया जा रहा है। इस पर दिग्विजय सिंह का कहना है कि सरकार को सोचना चाहिए और राष्ट्रीय संपत्ति जो बेची जा रही है, जैसा उन्होंने बताया, क्या कहना है इस पर?
देखिए, राष्ट्रीय संपत्ति बेचने का बात है तो सबसे पहले Manmohan Singh जब वित्त मंत्री थे उन्नीस सौ इक्यानवे में, और एलपीजी यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन जब लाया गया तो उसका एक उद्देश्य यह भी था कि सरकार के जो पैसे पैसे जो सरकारी कंपनियों में फंसे हुए हैं उनको धीरे धीरे निकालना है, उनको आत्मनिर्भर बनाना है <clears throat> और विदेशी प्रत्यक्ष निवेश जो है उसको बढ़ावा देना है।
एफडीआई।
हाँ, फिर से निजी निजीकरण को बढ़ावा देना है, वैश्वीकरण को बढ़ावा देना है और नियमों को उदार बनाना है ताकि लोग आसानी से इन्वेस्टमेंट कर सके, नए उद्यम खोल सके। उसका आज बड़ा रूप है। समय समय पर हम देखें उन्नीस सौ छियानवे में विनिवेश आयोग का गठन किया गया। जे वी रामकृष्ण उसके प्रथम अध्यक्ष थे, जिनका काम ही था कि वे सरकारी संयंत्र जिसमें सरकार के ज़्यादा पैसे लगे हुए हैं और वो अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है तो उनसे पैसे निकालना है, उनको स्वायत्त बनाना है।
उन्नीस सौ इक्यानवे से चलती हुई ये परंपरा 2021 में बहुत ज़्यादा मजबूत हो गई है, उसका हम प्रभाव देख भी रहे हैं। आ, एक समय था कि देश में रंगीन टीवी से लेके जितने भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम थे विदेशों से आयात किए जाते थे या फिर तस्करी होता था बड़े पैमाने पर, लेकिन आज वो सब चीज़ इंडिया में बन रहा है, काफ़ी सस्ता बन रहा है और काफ़ी आसान हो गया है। यहाँ हाथों हाथ मोबाइल देखेंगे, इलेक्ट्रॉनिक आइटम देखेंगे और एक तरह से देखें तो इंडिया जो है वो आईटी इंडस्ट्री में पूरी दुनिया में कदम से कदम मिला के चल रहा है। तो मैं तो जो आरोप लगा रहे हैं कि बेटा जो सरकारी संपत्ति बेच रहा है, तो शुरुआत तो इसके Manmohan Singh ही किए और बाद में 10 साल Congress भी रही, उन्होंने भी इसे काफ़ी प्रमोट किया। रहा बात महंगाई का और ख़ासकर पेट्रोल डीजल का, तो इंडी हाँ एलपीजी गैस का बता रहा हूँ मैं, और जो पेट्रोल डीजल का है, पेट्रोल डीजल को मार्केट आधारित जो मूल्य निर्धारण का नियम किसने दिया?
एलपीजी गैस,
Congress गवर्नमेंट ने ही 2012 या 13 में दिया था, जिसमें था कि अब मार्केट डिसाइड करेगा कि इसका मूल्य कितना होना चाहिए। तो ये तो सरकार के कंट्रोल से बाहर तो Congress गवर्नमेंट ही किया। तो मना जो दिग्विजय सिंह हैं उनको इन प्रश्नों पर उत्तर देना चाहिए। आप विपक्ष में हैं इसलिए आपसे ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछा जाता, सरकार से पूछा जाता है, लेकिन इसके जन्मदाता इन्हीं के सरकार के लोग हैं। आज Manmohan Singh को जो उन्नीस सौ इक्यानवे में एलपीजी के लिए पीठ ठोका जाता है, उन्हें याद रखा जाता है, उसी का आज हम बृहत्तम रूप देख रहे हैं। इसके भले ही हमको ये अब एलपीजी हुआ चाहे सरकारी उद्यमों को बेच रहे हैं, सुनने में खराब लगता है, लेकिन इसका आधारशिला उन्नीस सौ इक्यानवे में ही रखा गया और ये आज काफ़ी मजबूती से आगे बढ़ चुका है। देश को इसका फ़ायदा नज़र आ रहा है। बहुत सारे जित
भाजपा भाजपा कहती है कि हम बेच नहीं रहे हैं, हम संस्थाओं को, चीजों को, सड़क को, रेलवे को लीज पर दे रहे हैं।
देखिए बहुत देखिए जो भारत में जो है, देखिए आप उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ, उन्नीस सौ बावन में नेहरू जी योजना आयोग का स्थापना किए, समाजवादी जो है सोच था उनका, मिश्रित अर्थव्यवस्था रखे वो, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाया। 1990 आते आते देश में बेरोजगारी, महंगाई, टेक्नोलॉजी अभाव, नहीं हम स्वदेशी को बढ़ावा दे पाए, नहीं विदेशी को बढ़ावा दे पाए, नहीं अपना खुद का बहुत ज़्यादा डेवलप कर पाए।
पूरी तरह से फेल हो गए।
तो इसलिए उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्हीं परिस्थितियों को ख़त्म करने के लिए उनके ही Congress के वित्त मंत्री Manmohan Singh और प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा ये कदम उठाया गया। और उसके बाद ये आज जो है, आ, उसके बाद जो उसका फ़ायदा देश को नज़र आना शुरू हो गया। तो ऐसा नहीं है कि ये जो बेचने का जो आप बात कर रहे हैं, तो देश जो है, देश का आपका क्रेडिट जो विश्वसनीयता है दुनिया में, वो भी बढ़ती जा रही है कि विदेशी कंपनी आपके यहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, आपके यहाँ मार्केट बना रहे हैं, आपके यहाँ इंडस्ट्री लगा रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग हब लगा रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं वो। आज भारत जो है, आप देखिएगा कि आईटी इंडस्ट्री में उत्पादक देश है और आईटी का बहुत बड़ा बाजार है, मार्केट है इंडिया का, जो कि प्रोडक्शन करती है, इसका एक्सपोर्ट करती है, ये इंपोर्ट नहीं करती है। तो हमें फ़ायदा हुआ है, लेकिन जो एलपीजी प्रोग्राम हुआ उसका फ़ायदा जो है शहरों तक ही रहा, गाँव तक नहीं पहुंच पाया। तो बेचने का जहां तक बात कहा जा रहा है, तो बेचने का जो सवाल है वो नरेंद्र मोदी के समय पर अपने चरम पे है, बेचा नहीं जा रहा, स्वायत्त सौंपा जा रहा है। और स्वायत्त सौंपने के बाद आप देखिए ना, सरकारी जो ही चीज़ था, जैसे बी एस एन एल था, सरकार के हाथों में बर्बाद हो गया। एयर इंडिया है, उसकी हालत खस्ता है, लेकिन वही देखिए जितने भी प्राइवेट आ रहे हैं वो काफ़ी आगे जा रहे हैं, तो हम उन्हें प्रमोट कर सकते हैं। और यही सोच Manmohan Singh का था। आखिर कोई भी आए, रोजगार यहाँ के लोगों को ही मिलता है, सुविधा ज़्यादा यहाँ के लोगों को ही मिलता है, उसका हम फ़ायदा उठाते हैं। यही उन्नीस सौ इक्यानवे का कॉन्सेप्ट था जो आगे आज आ गया है, बहुत विस्तृत हो चुका है।
पर सवाल ये उठता है आदेश जी कि जब भाजपा विपक्ष में थी, ऑपोजिशन में थी, 2014 के पहले की बात करें, 2004 में वाजपेयी जी हार गए, या दो हज़ार चार निन्यानवे से पहले का बात करें, जब जब भाजपा विपक्ष में रही है, एफडीआई का, फॉरेन इन्वेस्टमेंट का, निजीकरण का, इसका विरोध करते आई है।
देखिए, वही तो मैं कह रहा हूँ कि विपक्ष में रहने पर एक भारत में एक बन गया है, नीति बन गया है कि आप विपक्ष में हैं तो कितना भी कल्याणकारी योजना क्यों ही न, क्यों ना सरकार लाए, उसका आपको विरोध करना है, चाहे वो कैसा भी हो। यही सरकार है जो जीएसटी का पानी पी के कोसती थी Manmohan Singh को लेकर, 2007 में इंट्रोड्यूस किए थे वो, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए तो इस आधी रात को पास कराया गया, बहुत बड़ा उपलब्धि बताया गया एक। तो ये तो राजनीति है। आज जो बोल रहे हैं ये दिग्विजय सिंह, ये वही नेता हैं जो कि उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2003 तक जब एमपी के मुख्य मुख्यमंत्री रहे तो Manmohan Singh का तारीफ किया करते थे, पीवी नरसिम्हा राव का तारीफ किया करते थे, एफडीआई और सब चीज़ को लेकर कि हमने जो है दुनिया से कदम से कदम मिला के चलने का अपना नीति बनाया है।
एफडीआई को लेकर।
तो आज तो हम उस नीति में बहुत आगे बढ़े हैं, चूँकि ये विपक्ष में है तो आज इनको आरोप लगाना है तो सब चीज़ पर आरोप लगाएंगे। आगे आप जातीय जनगणना को लेकर कहते हैं।
हाँ, जातीय जनगणना पर आते हैं। जातीय जनगणना पर 2011 में जब हर दस साल पर सेंसस होता है, उन्नीस सौ इक्यावन से ये सिलसिला चल रहा है क्रमशः, 2021 में फिर से कास्ट सेंसस होने जा रहा है। अब 2011 में जब कास्ट सेंसस हो रहा था तो उस समय लालू प्रसाद यादव ने बिहाइंड द कर्टेन से, पर्दे के पीछे से और मुखर तौर से फ्रंट पर भी आकर उन्होंने इसकी मांग की थी। शरद यादव ने भी इसकी मांग की थी, मुलायम सिंह यादव भी इसके पक्ष में थे। उस समय leader of opposition Sushma Swaraj ने लोकसभा में इसकी मांग रखी थी कि जातीय आधारित गणना होनी चाहिए, भाजपा इसके पक्ष में थी। पी चिदम्बरम जो कि उस समय केंद्रीय मंत्री थे, उन्होंने कहा था कि यह संभव ही नहीं है और साथ ही साथ उन्होंने यह भी बयान दिया था कि इससे सामाजिक ढांचा बिगड़ जाएगा। आज 2021 में आज दिग्विजय सिंह का एक बयान आया है, पहले आप वो बयान सुन लीजिए कि जातीय जनगणना पर वो क्या क्या रहे हैं।
हाँ जी हाँ, इसमें तो चिंता मोदी जी को होना चाहिए, हमको किस बात की चिंता है।
आपको लगता है कि पीएम मटेरियल है?
देखिए ऐसा है, पीएम मटेरियल होते तो मोदी जी के सामने घुटने नहीं टेकते।
एक और अंतिम सवाल, ये इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक बात कही है कि गाय को राष्ट्रीय पशु घोषित कर देना चाहिए, दिग्विजय सिंह कैसे देखते हैं?
हम तो स्वागत करते हैं।
जातीय जनगणना को लेकर Congress पहले जातीय जनगणना को लेकर Congress
जी, किसको?
जाति आधारित जनगणना।
हाँ, जातीय गणना, हाँ, हम, हम समर्थन करते हैं। 2011 में यूपीए सरकार का निर्णय है ये तो।
उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 तक क्यों नहीं हुआ?
जी भाई, 2011 से हमने मंजूर कर लिया था, तो 2014 से लेकर 2021 तक क्यों नहीं किया मोदी ने?
Congress सत्ता में है। ये तो।
नीतीश कुमार जी क्या कर रहे थे?
दिग्विजय जी दिग्विजय जी आपने सुना होगा कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के गिलानी साहब का इंतकाल हो गया और उसके बाद से कश्मीर में थोड़ा तनाव है और काफ़ी एहतियात है, इस पे आपका क्या कहना है?
जी हाँ, देखिए, कश्मीर के मामले में मैं इतना ही कहूँगा कि जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने कश्मीर के मामले में निर्णय लिया, उस समय लिया जबकि वहाँ विधानसभा थी ही नहीं, विधानसभा भंग कर दी गई थी। और मैं तो हमेशा इस बात को कहता हूँ, कश्मीर के मामले में सबसे अच्छा बयान किसी ने दिया है या योजना मतलब पॉलिसी बनाई है, वो अटल बिहारी वाजपेयी जी ने बनाई थी। जब उन्होंने कहा था कि कश्मीर की समस्या का हल करना है तो तीन बिंदु पर ध्यान देना चाहिए। जमहूरियत मीन्स डेमोक्रेसी, इंसानियत आप समझते हैं, तीसरा कश्मीरियत। इस मोदी शाह सरकार ने अटल जी के तीनों बिंदुओं को नकारा है, इस बात को मैं कहना चाहता हूं।
तो उनका कहना है कि 2011 में Congress इस पर तैयार हो गई थी और 2014 में जो मोदी सरकार आई है नरेंद्र मोदी की, आज 2021 हो गया, इसके बीच उन्होंने जातीय जनगणना क्यों नहीं कराया? आपको नहीं लगता आदेश जी कि अभी सामाजिक मुद्दा, ओबीसी का सेंसस, फॉरवर्ड का सेंसस या फिर एससी एसटी का जातीय आधारित गणना राजनीतिक मुद्दा ज्यादा बन चुका है
देखिए, ये जातीय जनगणना जो है, इसमें मुझे एक ही चीज़ समझ में आ रहा है कि सरकार के लिए ये खतरा है, चाहे वो Congress हो, बीजेपी हो, कोई भी हो, लेकिन विपक्ष के लिए और राज्य सरकारों के लिए बहुत ज़रूरी है। चाहे हाँ, चाहे विपक्ष में भी क्षेत्रीय दल हो, विपक्ष में हो या क्षेत्रीय मुख्यमंत्री हो, उनके लिए बड़ा ज़रूरी है।
क्षेत्रीय क्षेत्रीय दल के लिए?
क्योंकि देखिए, आप 2011 में Congress नहीं कराई, 2000 और उसमें बीजेपी मांग करती थी। आज 2021 में जो है बीजेपी की सरकार है तो बीजेपी नहीं करवा रही है, आज Congress मांग कर रही है।
Congress मांग
तो ये साफ है कि जातीय जनगणना से दिक्कत है, क्योंकि ये दोनों लोग मान रहे हैं। Congress भी आज तक आज़ादी के बाद से उन उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2011 तक वो ज़्यादातर समय वही रहे, चौवन साल वो शासन किए, लेकिन वो भी एक बार जातीय जनगणना नहीं करवाएं।
चौवन साल।
बीजेपी भी मांग करती रही, लेकिन 2001 में भी वो थे, वाजपेयी जी थे 2001 में प्रधानमंत्री, नहीं करवाएं। 2021 में नरेंद्र मोदी हैं, नहीं करवा रहे हैं। तो एक चीज़ साफ है कि जातीय जनगणना से भले स्टेट को फ़ायदा हो, लेकिन देश को फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि ये नहीं लागू हो रहा है, ये नहीं मान रही है सरकारें। तो इसका सीधा सीधी यही मतलब है कि केंद्र सरकार देख रही है कि अखिल भारतीय स्तर पर जातीय जनगणना देश के हित के खिलाफ है, इसके सुरक्षा, अखंडता और एकता के खिलाफ है। अलग बात है कि जो भी राय, जो क्षेत्रीय दल हैं राज्य में हैं, वो चाहते हैं अपने जो क्षेत्रीय आकांक्षा जो है उसको पूरा करना चाहते हैं इसके माध्यम से। और दूसरा चीज़, देश में देखें तो जाति और धर्म जो है राजनीति का सबसे बड़ा आधार बिंदु रहा है। मंडल कमीशन आने से पहले हम देखें तो धर्म का बहुत बड़ा मुद्दा हुआ करता था। मंडल कमीशन में हिंदू धर्म में जाति में टूटा। अब है कि जातियों में भी इतने ज़्यादा नेता हो गए हैं, आखिर मंडल कमीशन आने के बाद किसे फ़ायदा हुआ? ओबीसी वर्ग के जो नेता थे उन्हें फ़ायदा हुआ, जैसे मुलायम सिंह हुए, नीतीश कुमार हुए, लालू प्रसाद यादव हुए, बीजू पटनायक हुए, फिर से ओम प्रकाश चौटाला हुए, ये लोग को फ़ायदा हुआ। लेकिन अब ये क्या हुआ, सेचुरेटेड हो चुका है। आप जो हैं जाति के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर वोट मांगेंगे, राजनीतिक दल बनाएंगे, तो वो एक दिन सेचुरेटेड हो जाएगा। आपने वैसा आउटपुट नहीं दिया जिस तरह आपको जनता ने आपको जिस तरह प्यार दिया, समर्थन दिया, लेकिन आपने वैसा ना क्षेत्र को आगे बढ़ा पाया, ना अपने भाषाई राज्य को आगे बढ़ा पाया, ना उनकी क्षेत्रीय अस्मिता को बढ़ा पाया, बल्कि परिवारवाद की पार्टी रह गई वो बन के, किसी भी स्टेट में आप देखें तो।
मैंडेट दिया,
अब इन्हें चाहिए नया टॉनिक। अब वो नया टॉनिक जो है वो जातीय गणना है। जातीय गणना नया टॉनिक है, लेकिन केंद्र सरकार जान रही है इसे कि ये जो है भले ही क्षेत्रीय दलों के उनके सत्ता सुख को दे सकती है, लेकिन देश के लिए हानिकारक है। यही कारण है कि Congress भी 2011 में करवा कर socio economic and caste census 2011 में करवाने के बावजूद भी उसने उसका रिपोर्ट आउट नहीं किया।
पब्लिश नहीं हुआ, बिल्कुल
और आज जो है ये विपक्ष में आने के बाद बीजेपी पर दबाव बना रहे हैं और बीजेपी भी इसे सुनने को तैयार नहीं है। तो इससे साफ एकदम क्लियर है कि जातीय जनगणना भारत के लिए हानिकारक है।
हानिकारक है। आज दरोगा प्रसाद राय की जयंती भी है। देखिए 1970 में फरवरी के माह में वो मुख्यमंत्री बने थे और 1970 के दिसंबर में उन्हें मुख्यमंत्री पद से हटा दिया गया था।
Congress के मुख्यमंत्री थे और 1971 में गणना होने वाला था। उन्होंने भी मांग रखी थी, जो जो केंद्रीय कमेटी है Congress की, उसके सामने कि जाति आधारित गणना हो जानी चाहिए। खुद यादव समाज से आते थे। उनके बेटे चंद्रिका राय लालू प्रसाद यादव के समधी भी हैं। दरोगा प्रसाद राय ने की जो गद्दी गई उसके पीछे कारण यही बताया जा रहा था कि उन्होंने केंद्र से विद्रोह कर दिया था जाति आधारित गणना को लेकर, चूंकि साल 1970 था और 71 में कास्ट सेंसस होने जा रहा था, लेकिन केंद्र कमेटी जो है Congress की वो इस पर बिल्कुल तैयार नहीं थी। ऐसे में ये बात कहना गलत नहीं होगा कि राजनीतिक मुद्दा बन चुका है जाति आधारित गणना, चाहे Congress हो या फिर बीजेपी हो। भले क्षेत्र जो जो रीजनल पार्टीज हैं, जो क्षेत्रीय दल हैं, उनके लिए ये फायदेमंद हो सकती है, लेकिन जो राष्ट्रीय पार्टी पार्टीज हैं उनके लिए ये सिवाय राजनीतिक एजेंडे का और कुछ नहीं रह गया है। कैसा लगा आपको ये विश्लेषण, हम तक आप जरूर पहुंचाइएगा अपनी प्रतिक्रिया। हमारे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ ये वीडियो अगर हमारे Facebook Page पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक फॉलो करें और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।